Hey guys, welcome to another OpenShot tutorial. Guys, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप openshot के अंदर openshot का इंटरफेस कैसे रीसेट कर सकते हो अगर वो ख़राब हो गया है या कोई टैब आपको नहीं दिख रहा। गाइस, कई बार इसके ऊपर मुझे लाइक कमेंट सेक्शन में पूछा जाता है कि मेरा ये इंटरफेस बिगड़ गया है, इंटरफेस कोई टैब नहीं आ रहा है, जैसे प्रोजेक्ट फाइल, ट्रांजिशन या इफेक्ट टैब नहीं आ रहा, वीडियो प्रीव्यू एरिया मैं नहीं देख पा रहा हूँ, एक्सेस नहीं कर पा रहा हूँ, तो उसको मैं कैसे रीसेट करूँ। तो मैं कई बार उसको मतलब मोस्ट ऑफ द टाइम मैंने कमेंट पे रिप्लाई किया है, तो मैंने सोचा क्यों ना इसके ऊपर एक वीडियो बना दी जाए। तो गाइज़, मैं सबसे पहले आपको दिखाता हूँ जो इसका डिफ़ॉल्ट इंटरफेस है वो क्या रहता है। डिफ़ॉल्ट इंटरफेस में आपको ऊपर फाइल में ऊपर मेनू बार और ये टैब बार और यहाँ आपको project file, transition, effect, effects tab, video preview और टाइमलाइन, राइट। तो ये इसका डिफ़ॉल्ट इंटरफेस है। सपोज़ आपका कोई टैब क्लोज़ हो गया, जैसे ये ट्रांजिशन टैब क्लोज़ हो गया है, राइट, और इफ़ेक्ट ये भी क्लोज़ हो गया है, और वीडियो प्रीव्यू आपका ऐसे हो गया, इधर आ गया है या कहीं पर भी हो, कहीं पर भी चला गया है, राइट, और ये पूरा मैसअप हो गया है। अब आपको समझ में नहीं आ रहा इसको कैसे रीसेट करें, तो आप क्या करोगे, व्यू मेनू पे जाओगे, views then simple view, right. तो आप देख सकते हो ये पूरा इंटरफेस रीसेट हो गया है। ऊपर मेनू बार, टैब बार और यहाँ project files, transition, effects, video preview and यहाँ पर ये टाइमलाइन, राइट। एक बार और दिखा देता हूँ, जैसे प्रोजेक्ट फाइल ये क्लोज़ हो गया, ट्रांजिशन को मैं क्लोज़ कर देता हूँ, राइट। अब मैं क्या करूँगा, दोबारा व्यू मेनू पे जाऊँगा, व्यूज़ एंड सिंपल व्यू, तो ये देखिए रीसेट हो गया दोबारा से, राइट। यहाँ पर और भी ऑप्शन है कि देखिए एडवांस व्यू पे क्लिक करेंगे हम तो ये यहाँ पर प्रॉपर्टीज़ का टैब भी ओपन हो जाता है, राइट। तो यहाँ पर भी इसको भी आप कंसिडर कर सकते हो अगर आप आपको ऐसा व्यू पसंद है जहाँ पर कोई भी आपकी जो वीडियो होगी, वीडियो पे राइट क्लिक करके आप उसकी प्रॉपर्टीज़ देखना चाहोगे तो ये डिफ़ॉल्ट में यहाँ पर ये प्रॉपर्टीज़ का टैब भी रहेगा, इसको भी आप मॉडिफाई कर सकते हो, मतलब इसको अपने अकॉर्डिंग अरेंज कर सकते हो, राइट। और इसको दोबारा से रीसेट करना है तो आप यहाँ जाओगे व्यू, व्यू एंड इसके बाद में सिंपल व्यू, तो ये दोबारा से रीसेट हो जाएगा, right guys. So guys, that's it for this video. I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay healthy, stay fit, keep learning and good bye.